तो ये है Bajaj Platina 110 ABS। अगर मैं इस बाइक के फीचर्स की बात करूं तो यहाँ पे दोस्तों 110 सीसी की बाइक में कंपनी ने इतने सारे फीचर्स डाल दिए हैं जो आपके 150 160 सीसी की बाइक में भी बड़ी मुश्किल से आते हैं। यहाँ पर आपको ABS का सपोर्ट मिलता है, एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम है भाई, जहाँ पे पहली ये बाइक है जिसमें आपको ये फीचर देखने को मिल जाता है।
Single channel.
साथ ही यहाँ पे जो सस्पेंशन है वो नाइट्रस वाले देखने को मिल जाते हैं भाई। तो सारे यूनिक चीज़ें मिलती हैं। और साथ में अगर मैं माइलेज की बात करूँ तो वाह भाई वाह, माइलेज एक नंबर मिलने वाला है। अब मैं शुरुआत करता हूं इसके रिव्यू की। भाई आ जाते हैं फ्रंट प्रोफाइल इसके हेडलाइट की तरफ। यहां पर आप देख पाएंगे ऊपर की तरफ आपको विंडशील्ड मिलती है जो कि ब्लैक ग्लासी कलर में है भाई, काफ़ी प्रीमियम सा लुक है। अगर मैं इसके साइड की बात करूं, साइड में आपको डुअल टोन में आपको ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं इसके हेडलैम्प में। भाई यहाँ पे आपको डीआरएल भी देखने को मिल जाएगा, बहुत अच्छी बात है भाई डीआरएल के साथ। यहाँ पर आपको हाइलोजन वाले हेडलैम्प देखने को मिल जाते हैं। साथ ही नीचे की तरफ आपको यहाँ पे नंबर प्लेट के लिए स्पेस देखने को भाई मिल जाने वाला है। भाई अगर बात करूँ इसके मैं इंडिकेटर की, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश लुक में इंडिकेटर मिलता है जो कि हाइलोजन बेस्ड है यहाँ पे। और साथ ही इसमें थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी भी मिल जाती है जिसकी वजह से इसके टूटने के चांसेस भाई काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं। अगर मैं इसके फ्रंट मडगार्ड की बात करूँ तो यहाँ पे आपको फाइबर के मडगार्ड देखने को मिल जाते हैं जिसमें आपको डुअल टोन कलर में भाई ग्राफिक्स देखने को मिल जाने वाले हैं। साथ ही यहाँ पर आपको जो सस्पेंशन मिलता है फ्रंट में वो टेलीस्कोपिक मिल जाता है भाई। कंफर्ट टेक का यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्टिकर देखने को मिल जाता है, इसके ऊपर की तरफ आप देख पाएंगे तो कंफर्ट टेक का स्टिकर देखने को मिल जाता है। साथ ही अगर मैं इसके एलॉय व्हील की बात करूँ भाई, एलॉय व्हील पर भी थोड़े से आपको गोल्डन कलर के ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट टायर की बात करूँ तो अस्सी सौ सत्रह का ट्यूबलेस टायर देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको दो सौ चालीस एम एम का डिस्क ब्रेक मिलता है भाई। सिंगल चैनल एबीएस का भी सपोर्ट आपको इसमें देखने को मिल जाएगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। दूसरी तरफ यहाँ पे इसमें एबीएस सेंसर दिया हुआ ये देखिए भाई। और साथ ही यहाँ पर आपको दोनों तरफ रिफ्लेक्टर देखने को गाइस मिल जाने वाला है। तो अगर मैं बात करूँ इसके साइड मिरर की, मैं आपको साइड मिरर दिखाता हूँ भाई। साइड मिरर का जो लुक है आप देख सकते हैं, यहाँ पे एरोडायनेमिक लुक बनाया गया है साइड मिरर का, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम सा लगता है। और साथ ही यहाँ पे जो अटैचमेंट इसमें दिया हुआ है भाई काफ़ी अच्छा लुक देता है इसका। हैंडल बार पे आपको रबर की ग्रिप देखने को मिल जाती है, साथ ही लीवर आपको यहाँ ब्लैक कलर का काफ़ी स्टाइलिश सा लीवर देखने को मिल जाने वाला है। भाई यहाँ पे हैंडल बार के बटन की बात करें तो यहाँ पे ऊपर की तरफ आपको एक डीआरएल का स्विच देखने को मिल जाता है जहाँ से आप डीआरएल को ऑन ऑफ कर पाएंगे। साथ ही नीचे की तरफ आपको इंजन ऑन का बटन देखने को मिल जाता है। अगर हैंडल बार की बात करें भाई तो यहाँ पे हैंडल बार आपको अप राइट मिलता है, ऊपर की तरफ काफ़ी उठा हुआ, जिससे आपको कंफर्टेबल राइड मिल सके इस बाइक में भाई। लेफ्ट हैंडल बार की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे आपको लो बीम हाई बीम का बटन देखने को मिल जाता है। आगे की तरफ आपको पास का स्विच देखने को मिल जाता है। साथ ही इधर आप देख पाएंगे इंडिकेटर का स्विच आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही यहाँ पर आपको हॉर्न का बटन देखने को मिल जाने वाला है। अब आ जाते हैं भाई इसके की की तरफ। तो अगर आप की देख सकते हैं, की का जो लुक है वो कुछ इस तरह है, काफ़ी सिंपल सी की आपको इसमें मिलती है। वहीं अगर मैं मीटर कंसोल की बात करूँ भाई तो यहाँ पे आपको डिजिटल एनालॉग के कॉम्बिनेशन में मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है। लेफ्ट साइड में आप भाई आरपीएम देख पाएंगे एनालॉग में, साथ ही यहाँ पे आपको गियर की शिफ्टिंग दिखाई देगी। यहाँ पर आपको फ्यूल का इंडिकेशन हो रहा है, साथ ही यहाँ पे आप टाइम देख पाएंगे। यहाँ पे आपको ऑडोमीटर दिखेगा, ट्रिप मीटर दिखेगा। ऊपर की तरफ आप देख पाएंगे न्यूट्रल की लाइट आपको देखने को मिल जाती है भाई। यहीं पर आपको देखिए इंजन चेक की लाइट मिल जाती है और यहाँ पर आपको एबीएस की लाइट देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको बटन मिलता है जहाँ से आप रीसेट वगैरह कर सकते हैं, मोड अपना सेलेक्ट कर सकते हैं।
साथ ही अब आ जाते हैं भाई हम फ्यूल टैंक की तरफ, तो यहाँ पे फ्यूल टैंक जो है वो आपको साढ़े दस लीटर का देखने को मिल जाता है। ई ट्वेंटी वाला फ्यूल अपडेट इसमें आपको देखने को भाई मिल जाने वाला है। फ्यूल टैंक में साइड की तरफ अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे आपको ग्राफिक्स थोड़े से डुअल टोन कलर में देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे प्लाटिना गोल्डन कलर से लिखा हुआ आपको देखने को मिल जाता है। इसके साइड बॉडी पैनल की बात करें तो साइड बॉडी पैनल पे भी आपको डुअल टोन कलर में थोड़े से ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं और पीछे की तरफ भी आपको थोड़े से ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ 110 ABS का एक स्टिकर भाई देखने को मिल जाने वाला है। इसमें आपको ब्लैक कलर का ग्रैब हैंडल मिलता है। ग्रैब हैंडल जो है काफ़ी पतला है भाई, ज़्यादा चौड़ा नहीं है। वहीं अगर मैं इसके सीट की बात करूँ भाई, आप देख सकते हैं काफ़ी कंफर्टेबल सीट है भाई, बहुत यूनिक सा सीट है इसका। और जो सीट की लेंथ है वो काफ़ी ज़्यादा मिलती है आपको, अच्छी खासी, और कुशनिंग भी इसकी अच्छी है भाई। इसमें आपको कंफर्टेबल राइड मिल सकती है। यहाँ पे भाई आप देख पाएंगे तो टैंक पैड मिल जाता है, जिससे कि आपके टैंक में कोई स्क्रैच वगैरह ना लगे। जैसे कि आप बेल्ट वेल्ट पहन के जब हम राइड करते हैं, ड्राइव करते हैं, तो स्क्रैचेज आ जाते हैं टैंक में, तो उससे बचाने के लिए टैंक पैड यहाँ पे दिया हुआ है। साइड में आपको क्रैश गार्ड देखने को मिल जाता है भाई। साथ ही अगर आप इंजन देखिए, यहाँ पे आपको इंजन पे Bajaj का लोगो देखने को मिल जाता है। ये है इसका कैटालिटिक कन्वर्टर। यहाँ पे आपको पांच गियर मिलने वाले हैं। साथ ही गियर आप देख पाएंगे भाई। साइड स्टैंड में आपको सेंसर मिल जाते हैं, जिससे इंजन ऑफ वाला, जैसा कि आजकल फीचर चल रहा है, side stand auto engine cut off. अगर मैं इसके रेयर फुट पैक्स की बात करूँ भाई, बहुत ही यूनिक सा फुट पैक्स मिलता है। काफ़ी कंफर्ट को ख्याल ध्यान में रखते हुए इसको बनाया गया, आप देख पाएंगे। और इसमें आपको जो भाई रेयर में सस्पेंशन भाई नाइट्रस वाले सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम सस्पेंशन होते हैं भाई, बहुत ही ज़्यादा कंफर्ट आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। साथ ही यहाँ पर आपको रेयर में सारी गार्ड देखने को भाई मिल जाने वाला है। भाई इसमें जो टेल लैंप आता है वो आपको हेलोजन वाला देखने को मिल जाने वाला है। साथ ही इंडिकेटर आपको एज it is front के जैसा देखने को मिल जाता है भाई, हेलोजन वाले। साथ ही नीचे की तरफ आपको एक रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको नंबर प्लेट के लिए एक स्पेस देखने को मिल जाता है भाई। अगर मैं बात करूँ इसके रेयर मडगार्ड की, तो काफ़ी लंबा सा मडगार्ड देखने को मिल जाता है, जहाँ पे आप बारिश वारिश में अगर ड्राइव करेंगे तो इसमें आपको छींट पड़ने के चांसेस काफ़ी कम हैं। अब आ जाते हैं भाई हम इसके रेयर टायर की तरफ। तो भाई अगर मैं रेयर टायर की बात करूँ तो यहाँ पे आपको जेके का रेयर में टायर देखने को मिल जाता है। और टायर के डायमेंशन की बात करें भाई तो यहाँ पे आपको अस्सी सौ सत्रह का ट्यूबलेस टायर देखने को भाई मिल जाता है। रेयर में भी आपको थोड़े से ग्राफिक्स मिल जाते हैं। और अगर मैं ब्रेक की बात करूँ, यहाँ पे 110 mm का ड्रम ब्रेक मिल जाता है सीबीएस सपोर्ट के साथ, आप देख पाएंगे भाई। अगर मैं एग्जॉस्ट की बात करूं तो यहाँ पे आपको मैट ब्लैक में एग्जॉस्ट देखने को मिल जाता है। यहीं पर आपको क्रोम ट्रीटमेंट के साथ मफलर देखने को मिल जाता है भाई। मफलर जो है वो काफ़ी छोटा है और इसमें एग्जॉस्ट भी जो है भाई छोटा ही सा है। प्लस पॉइंट और है भाई, यहाँ पे आपको सेल्फ के साथ साथ किक भी देखने को मिल जाती है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। अगर मैं इसके मेन फुट पैक्स की बात करूँ भाई तो ये जो फुट पैक्स है ये आपके फोल्डेबल नहीं है, इसे आप फोल्ड नहीं कर पाएंगे। साथ ही ब्रेक के ऊपर भाई आपको रबर देखने को मिल जाता है, जिससे आप ब्रेक वगैरह लगाएं तो शूज़ पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अगर मैं इसके इंजन की बात करूँ तो भाई यहाँ पे आपको 110 सीसी का D T S natural air cooled engine देखने को मिल जाता है, जो मैक्सिमम पावर आपको एट दशमलव सिक्स पी एस की सात हज़ार आर पी एम पे जनरेट करता है और मैक्सिमम टॉर्क यहाँ पे आपको nine point eighty one newton metre का 5000 आरपीएम पर देखने को भाई मिल जाने वाला है। ट्रांसमिशन की बात करें तो यहाँ पे आपको पाँच गियर देखने को मिल जाते हैं। और अगर मैं इसके माइलेज की बात करूँ भाई तो इसमें जो माइलेज मिलने वाला है वो आपको 60 से 70 का माइलेज मिलता है। भाई जो माइलेज है वो आपकी राइडिंग स्किल्स पर भी भाई डिपेंड करता है। इसका जो फ्रेम है वो tubular single down tube with lower cradle वाला फ्रेम इसमें देखने को भाई मिल जाने वाला है। अब आ जाते हैं हम इसके डायमेंशन की तरफ। अगर मैं इसकी सीट हाइट की बात करूँ भाई तो यहाँ पे 1100 सौ mm की सीट हाइट मिलती है। ओवरऑल विद यहाँ पे 713 mm है। साथ ही अगर मैं ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ तो 200 mm की ग्राउंड क्लियरेंस है। वहीं आपको सैडल हाइट की बात करूँ तो यहाँ पे 807 सैडल हाइट है। इसका कर्ब वेट भाई 123 किलो है। इसका ग्रॉस वेट जो है वो दो सौ तिरपन किलो इसमें देखने को भाई मिल जाने वाला है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। तो अगर मैं इसके ऑन रोड प्राइस की बात करूँ भाई तो ये आपको अट्ठानवे हज़ार रुपये की मिल जाने वाली है। शहर प्रयागराज में भाई मैं ये वीडियो बना रहा हूँ यूनाइटेड Bajaj से, जो कि लीडर रोड में इसका शोरूम सिचुएटेड है। गाइज अगर आप इस बाइक को देखना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं, शोरूम में विजिट कर सकते हैं अगर आप प्रयागराज से इस वीडियो को देख रहे हैं। साथ ही भाई अगर आपकी कोई राय है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा इस बाइक के बारे में आप क्या सोचते हैं और आपका एक्सपीरियंस क्या रहा इस बाइक के साथ। अगर आपके पास ये बाइक है तो हमें ज़रूर बताइएगा भाई। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए भाई keep watching. Thank you so much for watching this video guys.